चलिए स्टूडेंट हम लोग Question नंबर दो को सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, बताइए सत्य है या असत्य। हमें सत्य असत्य बताना है। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट दिया गया आप इसको पढ़िए। किसी भी विषम संख्या का घन सम होता है। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट आप देख रहे हो वो क्या है, असत्य है। अगर हमारे पास कोई भी विषम संख्या है तो विषम संख्या का जो घन है वो विषम संख्या ही होता है। उदाहरण के लिए आप लोग देखिए, विषम संख्या हमारी क्या है, तीन होती है। अगर हम लोग तीन का घन करें तो क्या होगा, तीन गुणे तीन गुणे तीन इसको लिखेंगे और क्या हो जाएगा, तीन त्रिक का नौ त्रिक सत्ताईस। तो आप देख करके बताइए सत्ताईस कैसी संख्या है, एक विषम संख्या। चलिए एक हम आपको और एग्जाम्पल लेकर के दिखाते हैं। हमने पाँच का घन निकालना है तो पाँच का घन क्या हो जाएगा, इसको हम लिखेंगे पाँच गुणे में पाँच गुणे में पाँच और इसको क्या पढ़ेंगे, पाँच पचे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस। और आप देख करके बताइए एक सौ पच्चीस क्या है, एक सम संख्या है नहीं है। तो यहाँ से आप लोग देख सकते हैं अगर हमारे पास कोई भी विषम संख्या है तो विषम संख्या का जो घन होता है वो क्या होता है, एक विषम संख्या होती है, सम संख्या नहीं होती है। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट हमें दिया वो क्या है, इनकरेक्ट है, असत्य है। चलिए आगे देखते हैं हम लोग। एक पूर्ण घन दो शून्यों पर समाप्त नहीं होता है। अगर हमारे पास कोई संख्या है, अब यहाँ पर बात हो रही है पूर्ण घन, जैसे कोई पूर्ण घन है वो दो शून्यों पर समाप्त नहीं होता ऐसा कहा जा रहा है। लेकिन अगर हम दस के क्यूब की बात करें तो दस का क्यूब क्या होता है, आप लोग सोचकर बताइए। दस दहम सौ, दहम क्या होता है, एक हजार होता है। तो यहाँ पर देखिए कितने शून्यों पर समाप्त हो रहा है, तीन शून्यों पर समाप्त हो रहा है, ठीक है, तीन शून्यों पर समाप्त हो रहा है। चलिए अब लोग एक एग्जाम्पल और लेते हैं। समझिए हमने बीस का क्यूब लिया, भाई दस का क्यूब लेंगे तो एक हजार आ, बीस का क्यूब कितना हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ, तीन शून्य लगा दीजिए आठ हजार। अब ये भी देखिए तीन शून्य पर ही समाप्त हो रहा है। अगर हम इसी तरीके से तीस का क्यूब लें तो इसी के क्यूब में जीरो आना है तो तीन तीन का नौ त्रिक सत्ताईस और यहाँ पर तीन जीरो, देखिए दो जीरो पर कोई भी समाप्त नहीं हो रहा है। तो ये स्टेटमेंट क्या है, सत्य है। एक पूर्ण घन दो शून्यों पर समाप्त नहीं होता है और ये जो स्टेटमेंट है क्या है, करेक्ट है। आगे देखिए, आगे क्या कहा जा रहा है स्टूडेंट, आप लोग पढ़िए क्या कहा जा रहा है। ऐसे आप लोग एक्सपेरिमेंट कर लीजिए करिए। देखिए यदि किसी संख्या का वर्ग पांच पर समाप्त होता है, अब अगर हमारे पास कोई संख्या है जिसका वर्ग पांच पर समाप्त हो रहा है, ठीक है, जैसे हमने पांच का स्क्वायर किया तो पच्चीस, यहाँ पर देखिए पांच पर समाप्त हो रहा है तो उसका घन पच्चीस पर समाप्त होता है, तो उसका घन पच्चीस पर समाप्त होता है। क्या यह बात सही है? यहाँ पर आप लोग ध्यान से देखिए, यदि किसी संख्या का वर्ग पांच पर समाप्त होता है तो उसका घन पच्चीस पर समाप्त होता है। अब पांच का चलिए हम घन निकालते हैं तो क्या हो जाएगा, पांच पचे पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस। चलिए आगे देखते हैं हम लोग कोई दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं। तो हमारे पास क्या है, पच्चीस है।
अब हम पच्चीस का स्क्वायर करेंगे तो पच्चीस का स्क्वायर क्या आता है? छः सौ पच्चीस। अब तो उसका घन पच्चीस पर समाप्त होता है। पच्चीस का घन निकालिए, देखिए क्या हो जाएगा। पच्चीस का हम लोग घन निकालते हैं, ठीक है। तो पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, छः सौ पच्चीस और छः सौ पच्चीस को पच्चीस से मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास क्या आता है? इकतीस सौ पच्चीस। तो ये भी पच्चीस पर ही समाप्त हो रहा है। चलिए हम लोग एक दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं। चलिए हम किसका एग्जाम्पल लें, समझिए हमने एग्जाम्पल लिया पंद्रह का, ठीक है। तो पंद्रह का हम स्क्वायर करेंगे तो पंद्रह का स्क्वायर क्या होता है? दो सौ पच्चीस। और पंद्रह का घन करके देख लेते हैं, तो पंद्रह का हमने घन किया, देखिए पंद्रह का घन क्या होता है, दो सौ पच्चीस को हम मल्टीप्लाई करेंगे पच्चीस से, देखिए क्या हो जाएगा, पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस के पाँच, हासिल क्या है, बारह है। पच्चीस दूनी पचास, पचास में बारह जोड़ देंगे तो पचास दस साठ दो बासठ, देखिए पच्चीस दूनी पचास, दस साठ दो बासठ के दो हासिल छः, पच्चीस दूनी पचास और हासिल कितना बचा था, इसको स्टूडेंट आप लोग फिर से मल्टीप्लाई करिए। देखिए पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस के पाँच हासिल बारह, पच्चीस दूनी पचास और पचास में बारह जोड़ेंगे बासठ के दो हासिल छः, पच्चीस दूनी पचास छः छप्पन। तो हमारे पास क्या आ गया, छप्पन पच्चीस आ गया। तो स्टूडेंट आप लोग देखिए हमने पाँच का स्क्वायर निकाला तो पच्चीस, पाँच का क्यूब हमारे पास क्या आ गया एक सौ पच्चीस, या तो पच्चीस पर ही समाप्त हो रहा है। चलिए हम लोग इसके क्यूब पर बात कर लेते हैं। पंद्रह का स्क्वायर हमने निकाला, हमारे पास दो सौ पच्चीस आ गया। पंद्रह का क्यूब क्या हो जाएगा, तो चलिए पंद्रह के स्क्वायर को पंद्रह से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमें पंद्रह का क्यूब मिल जाएगा। तो पंद्रह पचे पचहत्तर के पाँच हासिल सात, पंद्रह दूनी तीस सात सैंतीस के सात हासिल तीन, और पंद्रह दूनी तीस तीन क्या हो जाएगा तैंतीस। हमारे पास क्या आएगा तैंतीस पचहत्तर। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए तैंतीस पचहत्तर, क्या हो जाएगा तैंतीस पचहत्तर। तो स्टूडेंट यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो हमारा पंद्रह का क्यूब क्या होता है तैंतीस पचहत्तर। अब यहीं से आप लोग देख लीजिए, अब ये जो स्टेटमेंट कहा जा रहा है इसमें यदि किसी संख्या का वर्ग पांच पर समाप्त होता है, तो यहाँ पर ये जो संख्या हमारी पंद्रह है, जब हम पंद्रह का वर्ग करते हैं तो ये किस पे समाप्त हो रहा है पांच पे, तो उसका घन क्या पांच पर समाप्त हो रहा है, पच्चीस पर समाप्त हो रहा नहीं हो रहा है। तो एक कोई जरूरी नहीं है कि पच्चीस पर ही समाप्त हो। देखिए पांच के केस में पच्चीस पर समाप्त हो रहा है, देखिए ये पच्चीस पर समाप्त हो रहा है क्यूब, लेकिन जब हम पंद्रह की बात करें तो इस पर समाप्त नहीं हो रहा। इसी तरीके से जब पैंतीस पर बात करेंगे तब भी नहीं समाप्त होगा। तो यहाँ पर ये जो स्टेटमेंट है वो क्या है, असत्य है।
ठीक है स्टूडेंट, आपको एक्सपेरिमेंट की संख्या बढ़ानी पड़ेगी, ठीक है, इसके लिए। तो जैसे हम अगर इसी पे रुक जाते तो हमारा स्टेटमेंट क्या हो जाता, करेक्ट। तो हमारा जो एक्सपेरिमेंट क्या रहता, अपूर्ण। तो इसलिए हमने थोड़ा सा इसको और आगे बढ़ाया, हम पंद्रह पर गए, ऐसे आप पैंतीस पर जाना, पैंतालीस पर जाना, तो आप देखेंगे सब पर वो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए ये जो हमारा स्टेटमेंट क्या है वो इनकरेक्ट है। कोई जरूरी नहीं है कि पच्चीस पर ही घन समाप्त हो उसका। चलिए हम लोग अगले प्रश्न पर चलते हैं और देखते हैं इसका सॉल्यूशन क्या होगा। तो स्टूडेंट आप लोग क्वेश्चन को पढ़िए। अब देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, ऐसा कोई पूर्ण घन नहीं है जो आठ पर समाप्त हो। ऐसा कोई पूर्ण घन नहीं है जो आठ पर समाप्त हो। तो स्टूडेंट आप लोग सोच करके बताइए क्या ये स्टेटमेंट करेक्ट है? नहीं करेक्ट है। क्यों? अगर हम लोग दो की बात करें, दो की, तो दो का जो पूर्ण घन है वो किस पर समाप्त होता है? आठ पर। दो दूनी चार दूनी आठ। अब इसी तरीके से आप अगर बारह का ही देख लीजिए, बारह का क्यूब करेंगे तो बारह बारह में एक सौ चवालीस और बारह में करेंगे सत्रह सौ अट्ठाईस। देखिए ये भी आठ पर समाप्त हो रहा है। इसी तरीके से आप कोई और संख्या लेंगे तो उसका क्यूब भी आठ पर ही समाप्त होगा। अगर बाईस का लेंगे, बत्तीस का लेंगे, तो इसी तरीके से देखिए ऐसा कोई पूर्ण घन नहीं है, पूर्ण घन नहीं है जो आठ पर समाप्त हो। तो ये जो हमारा स्टेटमेंट क्या है, असत्य है। चलिए आगे देखते हैं। तो अंकों की संख्या का घन तीन अंकों वाली संख्या हो सकती है, दो अंकों की संख्या का घन। अब अगर हमारे पास दो अंक वाली संख्या, समझिए हमने दो अंक वाली संख्या ले ली बारह, हमने बारह का घन किया तो हमारे पास सत्रह सौ अट्ठाईस आ गया। सत्रह सौ अट्ठाईस में अंकों की संख्या क्या है, चार है। दो अंक वाली कोई भी संख्या लीजिए, चलिए हमने दस लिया, दस में कितने अंक है, दो अंक है, तो दस का हम घन करेंगे कितना हो जाएगा, दस दाम सौ दाम एक हजार। देखिए हमने सबसे छोटी दो अंक की संख्या ली, दो अंक की हमने सबसे छोटी संख्या ली, लेकिन तब भी इसका जब हम घन कर रहे हैं इसमें चार अंक हैं, तो तीन अंक नहीं हो सकता, ठीक है। दो अंकों की संख्या का घन तीन अंकों वाली संख्या हो सकती है नहीं। यहाँ पर ये जो हमारा स्टेटमेंट क्या है, असत्य है, नहीं हो सकता, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। दो अंकों की संख्या के घन में सात या अधिक अंक हो सकते हैं, दो अंकों की संख्या के घन में। तो स्टूडेंट अगर हम लोग दो अंक के सबसे बड़ी संख्या की बात करें तो हमारा क्या होता है, निन्यानवे। अब इसका हम लोग घन करके देख लेते हैं और इससे हमें पता चल जाएगा कि ये जो हमारा स्टेटमेंट है वो करेक्ट है या फिर इनकरेक्ट। दो अंकों की संख्या के घन में सात या अधिक अंक हो सकते हैं। चलिए हम करते हैं। देखिए निन्यानवे का स्क्वायर करेंगे तो हमारे पास क्या आता है, अट्ठानवे जीरो एक। अब जब हम अट्ठानवे जीरो एक में निन्यानवे से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें निन्यानवे का क्यूब मिल जाएगा। मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, नौ एक के नौ, नौ शून्य शून्य, नौ आठ बहत्तर के दो हासिल सात और नौ नौ इक्यासी सात क्या हो जाएगा अट्ठासी। आगे देखिए फिर नौ से मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ एक के नौ, नौ शून्य शून्य, नौ अठे बहत्तर के दो हासिल सात, नौ नौ इक्यासी सात अट्ठासी। देखिए कितने अंक आएंगे स्टूडेंट। सबसे बड़ी संख्या हम ले रहे लिए हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए नौ नौ दो आठ दो दस के शून्य हासिल एक, और हमने आठ में एक जोड़ा नौ एक दस, दस के शून्य हासिल एक, और आठ में हमने एक जोड़ा नौ। देखिए कितने अंक की संख्या आ गई, छह अंक की। सात या सात या अधिक अंक नहीं हो सकते, ठीक है। अधिकतम हमारा छह ही अंक होगा, उससे अधिक हो नहीं सकता दो अंक की संख्या के घन में, ठीक है। तो ये हमारा स्टेटमेंट क्या हो गया है, असत्य हो गया। इसीलिए स्टूडेंट हमने सबसे बड़ी संख्या ली, ठीक है। आप छोटी लेंगे दो अंक की संख्या तो चार अंक भी हो सकता है। चलिए आगे देखते हैं सातवें नंबर पर। देखिए इसमें क्या कहा जा रहा है, एक अंक वाली संख्या का घन एक अंक वाली संख्या हो सकती है। जैसे अगर हम कोई एक अंक वाली संख्या लें और उसका घन निकालें तो क्या हमारे पास एक अंक हो सकता है? जी हाँ, यहाँ से आप देख सकते हो। चलिए हमने दो लिया, एक अंक की संख्या है दो, इसका घन निकाला तो हमारे पास क्या हो गया एट। इसी तरीके से देखिए बस हो गया। अगर हम कोई एक अंक वाली संख्या लें तो एक वाली, अंक वाली संख्या का घन एक अंक वाली संख्या हो सकती है। ये हमारा स्टेटमेंट क्या है, करेक्ट है। तो स्टूडेंट इस तरीके से आप देख सकते हैं, ये जो हमारा Question नंबर दो था, इस Question नंबर दो को हमने सॉल्व किया। तो चलिए गाइज आप लोग पढ़ते रहिए। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए बच्चों आप लोग पढ़ते रहिए। Thank you.